नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम एक प्रेरणादायक कहानी लेकर आए हैं जो हमें जीवन की सच्चाइयों और कर्मों के फल के बारे में सिखाती है। ये कहानी है धर्मदास, एक धनी व्यक्ति की, जिसने अपनी शक्ति और धन का दुरुपयोग किया और अंत में उसे अपने कर्मों का नतीजा भुगतना पड़ा। जानिए कैसे एक साधु की शिक्षाओं ने उसके जीवन को बदल डाला और उसे सच्चाई और धर्म की ओर वापस लाया। तो चलिए शुरू करते हैं धर्मदास की कहानी और समझते हैं कि कर्मों का फल कितना जरूरी होता है। बहुत समय पहले की बात है, एक छोटे से गांव में एक आदमी रहता था जिसका नाम धर्मदास था। धर्मदास गांव का सबसे धनी व्यक्ति था, लेकिन वह अपने धन और शक्ति का दुरुपयोग करता था। उसने अपनी संपत्ति ईमानदारी से नहीं बल्कि छल, धोखे और गरीबों का शोषण करके कमाई थी। गांव के लोग उससे बहुत डरते थे और उसकी नजरों में आने से बचते थे, क्योंकि वह किसी को भी नुकसान पहुंचाने से पीछे नहीं हटता था। लेकिन धर्मदास को कभी यह एहसास ही नहीं हुआ कि उसके गलत कामों का असर उसकी जिंदगी पर भी पड़ सकता है। धर्मदास के पास पैसा, जमीन और ताकत सब कुछ था, परंतु उसका दिल कभी संतुष्ट नहीं होता था। उसकी हवस बढ़ती ही जा रही थी। वह और ज्यादा संपत्ति चाहता था और इसके लिए उसने कई निर्दोष लोगों को अपने जाल में फंसाया। गरीब किसान उसकी दया पर निर्भर करते थे और वह उन्हें अत्यधिक ब्याज पर कर्ज देकर उनका शोषण करता था। जिन लोगों के पास पैसा नहीं होता था, धर्मदास उनकी जमीन और संपत्ति को जब्त कर लेता था। लोग भीतर ही भीतर उससे नफरत करते थे, लेकिन उसकी शक्ति और धन के आगे सब चुप थे। एक दिन गांव में एक बूढ़े साधु का आगमन हुआ। वह साधु दिखने में बहुत साधारण था, लेकिन उनके चेहरे पर एक अद्भुत शांति और ज्ञान की चमक थी। गांव के लोग धीरे धीरे उनके पास अपनी समस्याओं को लेकर जाने लगे। साधु बहुत धैर्यपूर्वक सबकी बातें सुनते थे और उन्हें जीवन में धर्म, सत्य और सदाचार का मार्ग अपनाने का उपदेश देते थे। साधु के पास एक अजीब सी शक्ति थी। जो भी उसके पास जाता था उसे आंतरिक शांति और समाधान मिल जाता था। धीरे धीरे साधु की ख्याति गांव में फैलने लगी। धर्मदास ने भी साधु के बारे में सुना, लेकिन वह साधु के बारे में सुनकर हंसा और मजाक उड़ाते हुए बोला, ये साधु लोग केवल बातों का सहारा लेते हैं, असली ताकत धन और शक्ति में होती है। ये बातें गरीबों के लिए होती है, मेरे लिए नहीं। धर्मदास को अपने कर्मों का कोई डर नहीं था। उसे लगता था कि वह गांव का सबसे शक्तिशाली व्यक्ति है और उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। एक दिन धर्मदास का सामना साधु से हो गया। साधु शांत भाव से बैठे थे और लोगों को उपदेश दे रहे थे। धर्मदास ने उनकी बातों को सुना और मजाकिया लहजे में बोला, तुम्हारे ये धर्म और सत्य की बातें सुनने में तो बहुत अच्छी लगती हैं, पर असली दुनिया में तो ताकत और पैसा ही सब कुछ है।
ये तुम्हारे उपदेश मुझे प्रभावित नहीं कर सकते। साधु ने धर्मदास की ओर देखा और बड़े ही शांत स्वर में कहा, पुत्र, जो जैसा करता है उसे वैसा ही फल मिलता है। पैसे और ताकत का घमंड थोड़ा होता है, परंतु कर्मों का फल हमेशा इंसान के साथ रहता है। सत्य और न्याय ही जीवन का असली आधार है। धर्मदास ने साधु की बातों को नजरअंदाज करते हुए कहा, देखना, मेरे साथ कुछ भी बुरा नहीं होगा, मैं हमेशा जीतता रहूंगा। साधु ने हल्की मुस्कान के साथ कहा, समय ही इसका उत्तर देगा। समय बीतता गया और धीरे धीरे धर्मदास के जीवन में अजीब बदलाव आने लगे। सबसे पहले उसकी सेहत बिगड़ने लगी। जो शरीर कभी मजबूत था, अब कमजोरी और बीमारियों का शिकार हो गया। उसने कई वैद्य और चिकित्सक बुलाए, लेकिन कोई भी उसे ठीक नहीं कर पाया। धर्मदास को अब एहसास हुआ कि उसकी सेहत धीरे धीरे उसका साथ छोड़ रही है। इसके बाद उसकी संपत्ति में भी गिरावट शुरू हो गई। जिन व्यापारों से वह मुनाफा कमा रहा था, वे अचानक घाटे में जाने लगे। जो लोग कभी उसके साथ व्यापार करते थे, उन्होंने उससे दूरी बनानी शुरू कर दी। उसकी ताकत और प्रभाव कम होने लगे। उसके अपने बेटे ने भी उसके खिलाफ बगावत कर दी। उसने अपने पिता से हिस्सा मांगा और उसे अकेला छोड़ दिया। धर्मदास का परिवार टूटने लगा। उसकी पत्नी, जो कभी उसकी हर बात का समर्थन करती थी, अब उससे दूर हो गई। धीरे धीरे धर्मदास को सारे रिश्ते बिखरने लगे और वह अकेला पड़ गया। अब धर्मदास को अपने जीवन के गलतियों का एहसास होने लगा। उसने सोचा, जो कुछ भी वह कर रहा था उसका परिणाम आज उसे ही भुगतना पड़ रहा है। उसने साधु की बातें याद की और सोचा कि शायद वह सही थे। धर्मदास अब अपनी गलतियों का पश्चाताप करना चाहता था। उसने गांव के लोगों से माफी मांगने का फैसला लिया और साधु से मिलने की ठानी। धर्मदास साधु के पास पहुंचा और उनके चरणों में गिरकर कहा, मुझे माफ कर दो, मैंने जीवन भर गलत काम किए, लोगों का शोषण किया और अपने कर्मों का मजाक उड़ाया। लेकिन अब मैं समझ गया हूँ, जीवन में धन और ताकत से बढ़कर कुछ और है, सच्चाई और धर्म। साधु ने उसे उठाते हुए कहा, धर्मदास, कर्मों का फल हर किसी को भुगतना पड़ता है, लेकिन यह जरूरी नहीं कि देर हो चुकी हो। यदि तुम सच में पश्चाताप करना चाहते हो और अपने बुरे कर्मों का प्रायश्चित करना चाहते हो, तो तुम्हारे पास अभी भी समय है। दूसरों की सेवा करो, उनके साथ न्यायपूर्ण व्यवहार करो और सच्चाई के मार्ग पर चलो। धर्मदास ने साधु की बातों को दिल से अपनाया। उसने अपनी संपत्ति का बड़ा हिस्सा गांव के विकास और गरीबों की मदद में लगा दिया। उसने उन सभी लोगों से माफी मांगी जिनका उसने शोषण किया था। धीरे धीरे धर्मदास ने अपनी जिंदगी को बदलने का प्रण लिया। उसने अब अपने जीवन का लक्ष्य दूसरों की भलाई में लगा दिया। गांव के लोग जो कभी उससे नफरत करते थे, अब उसके प्रति सम्मान दिखाने लगे।
धर्मदास ने अपने जीवन के बाकी दिन साधु के मार्गदर्शन में धर्म, सच्चाई और सेवा में बिताए। उसका स्वास्थ्य पूरी तरह तो ठीक नहीं हो सका, लेकिन उसके मन को शांति मिल गई। वह जानता था कि अब वो सही मार्ग पर है। धर्मदास की कहानी हमें यह सिखाती है कि कर्मों का फल हर किसी को मिलता है। भले ही अब हम अपने बुरे कर्मों से कुछ समय के लिए बच सकते हैं, लेकिन अंत में हमें उन पर, उनके परिणामों का सामना करना ही पड़ता है। जीवन में धन और शक्ति से बढ़कर सच्चाई, धर्म और न्याय का महत्व है। धर्मदास की कहानी हमें यह भी सिखाती है कि कर्मों का फल अंत में हमें ही भुगतना पड़ता है। चाहे हम कितनी भी ताकत और धन का प्रयोग कर लें, हमारे बुरे कर्मों का परिणाम से बचना मुश्किल होता है, लेकिन कभी भी देर नहीं होती। सच्चाई, धर्म और न्याय का मार्ग अपनाकर हम अपनी जिंदगी में शांति और संतोष पा सकते हैं। तो चलिए हम भी इस कहानी से प्रेरित होकर अपने कर्मों की दिशा बदलें और सच्चाई के मार्ग पर चलें। अगर आपको यह कहानी अच्छी लगी हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हरे कृष्णा।